Hi friends, welcome to Pyara India. और फ्रेंड, patna womensscollege में एडमिशन लेना चाहते हैं 2023-24 सेशन में, तो उसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो जो भी छात्र इंटर की परीक्षा 2023 में पास किए हैं या इससे पहले पास किए हुए हैं और patna womensscollege से पढ़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा वॉच करें। उसके बाद आपको सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिल जाएगी। उसके बाद भी कोई तरह के अगर आपके मन में प्रश्न आते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसकी रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से भी फॉलो करके हमसे बातें कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सारी जानकारी आपको देते हैं। उससे पहले फ्रेंड, अगर Pyara India यूट्यूब चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वुमेन्स कॉलेज का बिल्डिंग है, यहाँ पे बहुत सारा फैसिलिटी है। आपको यहाँ पे पढ़ाई अच्छे होने के साथ साथ आपको जॉब प्लेसमेंट भी अच्छा होता है, तो इसलिए ये कॉलेज आपके लिए बेहतर हो सकता है अगर आप लड़की हैं और इंटर पास आउट हैं तो। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये एडमिशन 2023 से रिलेटेड नोटिस जो 24/3/2023 को जारी किया गया है, इसमें सारे जानकारी दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको बता दिया गया है कि जो ऑनलाइन आवेदन है 25 मार्च 2023 से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं कितने सारे कोर्सेज में एडमिशन होगा, यहाँ पे सारा चीज़ दिया गया है। जैसे कि सबसे पहला कोर्स दिया गया है ए एम एम, ठीक है। इसमें आ, क्या क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए यहीं पे पास में यहाँ पे डील कर दिया गया है। तो अगर आप एम एम करना चाहते हैं तो आपको इंटर में आर्ट्स या साइंस या कॉमर्स किसी से भी पास आउट है ट्वेल्थ, तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। इसका जो है 3 साल का ये कोर्स है और इसका जो एग्ज़ाम होगा ऑफलाइन के माध्यम से एग्जाम लिया जाएगा, entrance exam, और जो कि 10 बजे से लेकर 1 बजे तक चलेगा। डेट है 10/6/2003। तो इसके साथ और भी जैसे कि बीसीए में एडमिशन लेना चाहते हैं या सी ई एम सी ए में एडमिशन लेना चाहते हैं, और तो ये तीनों का एग्जाम एक साथ होगा। यहाँ पे 10/6/2023 को देख सकते हैं, टाइमिंग भी यहाँ पे दिया गया है। अगर आप बीसीए करना चाहते हैं तो आपको इंटर में आईएससी और विथ मैथ के साथ पास होना चाहिए, यानी कि आपको जो साइंस से अगर इंटर किए हैं और मैथ होना चाहिए तब आपको ये कोर्स का में एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सी ई एम एस में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसमें इंटर आर्ट्स साइंस कॉमर्स किसी से भी पास है तो एडमिशन आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है बीबीए कोर्स करना चाहते हैं या आप बी एम बी आई ओ करना चाहते हैं माइक्रोबायोलॉजी से, बी एम सी करना चाहते हैं, मास कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, तो इन तीनों का एक ही साथ एग्जाम होगा। entrance exam 12/6/2023 को होगा, जो कि 11 बजे से लेकर 1 बजे तक चलेगा। यहाँ पे दिया गया है कि आपको कौन सा क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो बीबीए करने के लिए आप किसी भी आर्ट्स से हो या साइंस से हो या आईकॉम से हो, यानी कि कॉमर्स से हो, आर्ट्स साइंस कॉमर्स किसी से भी ट्वेल्थ किया है तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। ये 3 साल का कोर्स है। उसके बाद माइक्रोबायोलॉजी से करना चाहते हैं तो ये आपको क्या होना चाहिए, साइंस से आपको इंटर पास होना चाहिए और बायो के साथ, तब आप इसमें एडमिशन लीजिएगा। और बीएमसी यानी मास कम्युनिकेशन करना चाहते हैं तो आर्ट्स साइंस और कॉमर्स के साथ आप कर सकते हैं। ये भी 3 साल का कोर्स है। तो ये हो गया आपका।
उसके बाद अगर आप बीकॉम करना चाहते हैं, बीकॉम में दो तरह से एडमिशन होगा, एक अकाउंटिंग और फाइनेंस से होगा, एक कमर्शियल प्रोफेशनल से होगा। तो इसमें अगर आप आर्ट्स इनसे इंटर किए हुए हैं, साइंस या कॉमर्स किसी से स्ट्रीम से किए हैं तो आप एडमिशन ले सकते हैं। ये भी तीन साल का कोर्स है, इसका entrance exam तेरह छः दो हज़ार तेईस को आयोजित कराया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है बीएससी। अगर आप बीएससी करना चाहते हैं मेन स्ट्रीम प्रोग्राम किसी भी से, तो साइंस से आपको पास होना जरूरी होता है। आ, उसके बाद यहाँ पे ये भी तीन साल का है, इसका entrance exam चौदह छः दो हज़ार तेईस को आयोजित कराया जाएगा। उसके बाद यहाँ है master of in computer application में अगर आप करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको बीसीए करना हो किया होना चाहिए या बीएससी करना हो किया होना चाहिए मैथ से, या one year diploma course computer में किया होना चाहिए, तभी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। ये पीजी कोर्स होता है और ये दो साल का है और उसका entrance exam पंद्रह छः दो हज़ार तेईस को आयोजित कराया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बीए, बीए में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको आर्ट्स, साइंस या कॉमर्स किसी भी स्ट्रीम से आपको इंटर पास होना चाहिए। ये तीन साल कोर्स है, इसका entrance exam सोलह छः दो हज़ार तेईस को आयोजित कराया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है इस ऑनर्स में एडमिशन लेंगे तो उनका क्या होगा कि वाइवा लिया जाएगा और ये सोलह छः दो हज़ार तेईस को आयोजित कराया जाएगा सुबह नौ बजे से। यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया टाइमिंग। उसके बाद यहाँ पे पीजी कोर्स में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पे सारा डिटेल्स दिया गया, जो भी पीजी में कोर्स आपको लेना चाहते हैं उसका entrance exam नहीं होगा पीजी वाले लोग के लिए, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद एमए यानी कि एमए होम साइंस से करना चाहते हैं तो यहाँ पे कौन सा स्ट्रीम से आपको पास होना चाहिए पूरा डिटेल दिया गया है। इसका भी entrance exam आयोजित नहीं होगा, ये आपको मेरिट लिस्ट से तैयार किया जाएगा। यहाँ पे फिर से देख सकते हैं कि अगर आप ज्योग्राफी में एडमिशन लेना चाहते हैं, एमए करना चाहते हैं तो इसका भी entrance exam नहीं होगा। और इसके बाद यहाँ पे एमए इन इंग्लिश, तो अगर इंग्लिश से आप एमए करना चाहते हैं तो इनका सिर्फ इंटरव्यू होगा, यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है और डेट दिया गया है बीस छः दो हज़ार तेईस को आपका इंटरव्यू होगा। अगर आप एमए एप्लीकेशन ऑफ साइकोलॉजी से करना चाहते हैं तो इनका भी entrance exam नहीं होगा। जूलॉजी से अगर आप एमएससी करना चाहते हैं तो इनका इंटरव्यू होगा, entrance exam नहीं होगा, इसी के बेस पे एडमिशन होगा, यहाँ पे दिया गया। फिर अगर आप एमए करना चाहते हैं सोशल वर्कर पर, मास्टर ऑफ सोशल वर्कर करना चाहते हैं तो इसका भी नो entrance exam है, आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं टू इयर्स का होता है। और इसके लिए आपको किसी भी स्ट्रीम से बैचलर डिग्री होना चाहिए, चाहे आप बीएससी को हो, बीए हो या बीकॉम हो, किसी भी स्ट्रीम में आपको पैंतालीस परसेंट मार्क्स है तो एमएसडब्ल्यू कोर्स कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिकल साइंस में अगर एमए करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको नो entrance exam देना होगा, कोई भी entrance exam आपका नहीं होगा। उसके बाद एमएससी ऑफ फिजिक्स करना चाहते हैं तो इसमें भी आपको नो entrance exam नहीं देना है कोई भी। उसके बाद एमएससी बायोटेक्नोलॉजी करना चाहते हैं तो इसमें भी कोई भी entrance exam नहीं है। तो ये सारी जानकारी हो गई। अब आते होती है एलिजिबिलिटी के लिए कुछ यहाँ पे कैटेगरी भी दिया गया कि अगर बी ए, बी एस सी इस सब में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको मिनिमम पचास प्रतिशत मार्क्स होना चाहिए।
उसके बाद यहाँ पे दिया गया है बीए या बीएससी करना चाहते हैं तो आपको ट्वेल्थ में 45 प्रतिशत मार्क्स आउट होना चाहिए और अगर आप कैटेगरी से आते हैं तो आपको भी 45 प्रतिशत, सभी को 45 प्रतिशत मार्क्स होना चाहिए, यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद अगर आप बीकॉम करना चाहते हैं तो बीकॉम में दिया गया है एक नियम की जैसे कि अगर आप कॉमर्स से हैं तो आपको पैंतालीस प्रतिशत मार्क्स से पास होना चाहिए, मगर अगर आप साइंस है या आर्ट्स से अगर बीकॉम करना चाहते हैं तो आपको पचास प्रतिशत मार्क्स होना चाहिए। यहाँ पे ये सारा चीज़ मेंशन कर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे कुछ जैसे कि अगर आप कैटेगरी अगर शो करते हैं तो आपको सीओ या एसडीओ एसडीएम से आपका कास्ट सर्टिफिकेट इशू होना चाहिए, यहाँ पे दे दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे एग्जाम कितना फी लगेगा यहाँ पे सारा मेंशन किया गया है। तो आप देख सकते हैं कि जो भी आप कोर्स में एडमिशन लेना, जैसे कि बी ए बी एस सी अगर करना चाहते हैं तो आपको ग्यारह सौ रुपये लगेंगे, जबकि एम ए करना चाहते हैं होम साइंस से तो तीन सौ रुपये लगेंगे। एम ए ज्योग्राफी हो गया, इंग्लिश हो गया, किसी भी करना चाहते हैं ग्यारह सौ रुपये लगेंगे और सभी स्ट्रीम के लिए ग्यारह सौ रुपये लगेंगे। सिर्फ आपको M S C home science के लिए तीन सौ रुपये लगेंगे, यहाँ पे सारा दे दिया गया। उसके बाद यहाँ पे एग्जाम कैसे होगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, syllabus क्या है, तो यहाँ पे सारा चीज दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है बी ए बी एस सी सब सभी के लिए सौ मार्क्स जो एग्जाम होगा उनका सौ मार्क्स एग्जाम होगा, दो घंटा समय दिया जाएगा और प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है, सारा क्वेश्चन बनाकर आना है आपको। यहाँ पे देख सकते हैं बीएससी के लिए क्या क्या पूछे जाएंगे, तो बीएससी के लिए आपको जनरल नॉलेज और एप्टीट्यूड टेस्ट पूछे जाएंगे दस नंबर का, ठीक है। उसके बाद फिजिक्स केमिस्ट्री पूछे जाएंगे साठ नंबर का, और जो लोग बायोलॉजी से करेंगे तो बायोलॉजी से तीस प्रश्न पूछे जाएंगे, या मैथमेटिक्स से होंगे तो उनको मैथमेटिक्स से क्वेश्चन तीस नंबर के पूछे जाएंगे। ये हो गया। फिर अगर बीए आप करना चाहते हैं तो बीए के लिए क्या क्या पूछा जाएगा, तो जनरल नॉलेज से क्वेश्चन और एप्टीट्यूड से रहेगा पच्चीस मार्क्स और सब्जेक्ट ह्यूमैनिटी और सोशल साइंस से रहेगा आपको पचहत्तर मार्क्स। तो ये हो गया बीए में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं। अगर आप बीकॉम करना चाहते हैं तो बीकॉम के लिए जनरल नॉलेज और से आपको पच्चीस नंबर रहेंगे और क्वेश्चन रिलेटेड विद सब्जेक्ट जो कि पचहत्तर नंबर रहेंगे। उसका बीकॉम में भी कॉमर्स प्रोफेशनल जो कोर्स है इसमें भी ऐसे ही लिया जाएगा, आपको जनरल से 25 प्रश्न रहेंगे और क्वेश्चन रिलेटेड जो हो गए उससे आपको 75 परसेंट रहेगा। सीएमसी में देख सकते हैं जनरल साइंस, इसी प्रकार से सारा का यहाँ पे दिया गया है। तो जो भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं आप देख सकते हैं। बीबीए के लिए देख सकते हैं, बीबीए के लिए क्या होगा, तो जनरल इंग्लिश, उसके बाद क्वेश्चन एप्टीट्यूड रहेगा, जीके रहेगा, जीएसडीएस रहेगा, रीजनिंग रहेगा, इकोनॉमिक्स रहेगा, सभी मिलाकर सौ मार्क्स का एग्जाम होगा। तो इस प्रकार से अपना syllabus देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे एग्जाम पहले भी बता दिए हैं डेट क्या है, तो यहाँ पे भी दे दिया गया यहाँ पे सारा। उसके बाद जब आपका एडमिशन होगा फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी किया गया, उसी के अकॉर्डिंग से आपको कॉलेज में जाकर वेबसाइट पे एडमिशन लेना होगा। और यहाँ पे कुछ बातें दिया गया है कि आपको क्या करना है कि कोई भी एक स्ट्रीम में आपको एडमिशन लेना होगा और बीच में एडमिशन को नहीं छोड़ना होगा। आपको अगर एडमिशन लेते हैं तो पूरा कोर्स करना होगा, नहीं तो फीस वापस नहीं होगा। तो सारा चीज़ यहाँ पे आपको बता दिया गया है। तो फ्रेंड वीडियो में बस इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और किसी भी तरह का डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.